हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे vastu shatra के विषय में। जैसे कि आप सब जानते ही हैं, धन के देवता कुबेर का स्थान कौन सी दिशा है। यहाँ भूल कर भी न रखें यह पांच चीज़ें। vastushatra में घर की हर दिशा का अपना एक अलग महत्व होता है और हर दिशा के अपने कुछ अपने नियम और विशेषताएं होती हैं। क्या आप जानते हैं कि घर के उत्तर दिशा में धन के देवता कुबेर का राज होता है। इस दिशा में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार माना जाता है। इस दिशा को पूजा पाठ के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है, लेकिन इस दिशा में भूल कर भी पांच चीज़ें कभी नहीं रखनी चाहिए। घर की उत्तर दिशा में कभी जूते चप्पल न रखें। जब भी आप कहीं बाहर से आएँ तो इस दिशा में भूल से भी जूते चप्पल न उतारें। उत्तर दिशा में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार माना जाता है, इसलिए भूल से भी इस दिशा में भारी भरकम फर्नीचर या सामान न रखें। घर की उत्तर दिशा में भूलकर भी पुराना या टूटा फूटा वस्तुएं न रखें और न ही कबाड़ का सामान रखें। इस दिशा में साफ सफाई रखना बहुत ज़रूरी माना जाता है, इसलिए यहाँ डस्टबिन यानी कूड़ेदान जैसी चीज़ें बिल्कुल न रखें। कहते हैं कि इस दिशा में टॉयलेट होने से घर में धन कुबेर का वास नहीं होता और दरिद्रता पांव पसारने लगती है। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि उत्तर दिशा में हमेशा साफ सफाई रखें, कोई भारी फर्नीचर नहीं रखें, टॉयलेट नहीं होना चाहिए वहाँ, चप्पल जूते जैसी चीज़ें वहाँ पर नहीं उतारनी चाहिए। इन छोटी छोटी बातों का अगर हम ध्यान रखते हैं तो हमारे जीवन में कुछ बदलाव आ सकते हैं। जो लोग परेशान हैं धन की तंगी से या धन उनके पास रुकता नहीं है, उन्हें ये उपाय करने चाहिए। ये उपाय कारगर सिद्ध होते हैं। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।